और यह सब कुछ ना चलते हैं इस्टोर में तो नहीं हो पाएगा ओ मेरी स्योक्योटी गार भागने लग रही ठीक है और तेरी भाई यह तो करांटे मार रही है यार है गाईज वेलकूम टू मैं चैनल आज हम फिर से खर ले जा रहे हैं फैक्टरी आउटलेट सेबिलेटर और लास्ट अपसोड में याद होगा आपको कि हमने यह अपनी वैन खरी दी ती जो कि हमें पड़ी थी पचास हजार डॉलर की और यह काफी बैगी थी लेकिन हमने अब अपडेट कर लिया है अब नहीं में इस गेम में स्टोर री स्टोकर और सिक्योरिटी गार्ड मतलब अब दो ऑप्शन और बढ़ बढ़ चुक है मारे दो दो इंप्लोई तो मैंने अल्रेडी हैर कर रहे हैं जो कि है फैक्टरी री स्टोकर और कैशियर ठीक है इसके अ अब इसको सब्सक्राइब कर वोगयार इसको नहीं सब्सक्राइब बिदर कर नहीं कर रह荏 है और डिखने मЕं तो जिसके मुझे मिलेंगे बाइस हजार डॉलर लेकिन यार इतना बड़ा ओर्डर मुझे नहीं चाहिए पहले तो बहुत जादा क्योंकि मेरे को रो मैट्रियल की जुरूत पड़ेगी और वाइट थ्रेड वगरा सब के मैं 50-50 खरीदने वाला हूँ अल्राइट गैस तो मैंने सब कुछ भाई 50-50 खरीद लिया मेरे पास से 12,000 डॉलर रहे गए तो अब भाई भी मैनुफेक्चर करना भी शुरू कर देता हूँ तो टी-शिट वगरा तो आइटिंक मेरे पास है लेकिन फिर भी भाई में देख लेता हूँ मुझे मेरे पास ना कुछ महँगी टी-शिट खतम हो चुकी है तो मैं उनको बना लेता हूँ जैसे की नाइकी की नाइकी की टी-शिट बिक जाएंगी थोड़ी बहुत महँगी बिक जाती है और यह काफी महँगी बना लेता हूँ बखी फोरेबर वगरा कि तो आइटिंक रखी हूँ यह बना लेता हूँ ऑफ लाइट की टी-शिट बिक जाएंगी ऑफ लाइट की वाइट बना लेता हूँ तो मुझे देखना है यह मेरा री स्टोकर करेगा क्या और यह इदर खड़ाई हुआ है एक सेगंड यह कुछ कर क्यों नहीं रहा यहां पर तो अल्रेडी बहुत बहुत सामान रखा हुआ है तो यह उठा उठा के उदार रख क्यों नहीं रहा है इसकी क्या दिक्कत है पहले यह नहीं थे कुछ न भाई साइन वोड वगरा भी बढ़ चुका है इसको मुझे लगाना होगा तो मेरी टीवी स्क्रीन ब्लॉक हो जाएगी मुझे यह चलो ठीक है यहां लगा देता हूँ बीच ओ बीच यहां पर यह स्याइद ठीक ही लग रहा है और इस वाले को इससे ना भाई मेरा बहुत ज़्यादा काम आसान हो जाएगा यहां दिक्कत मतले क्या मैं एक और रिस्टोकर है नहीं कर सकता हूँ एक सेकड़ मैं मार्केट में जाता हूँ माई आउटलेट के अंदर एंप्लोईज के अंदर और मेकैनिक और सिक्योर्टी गाड यार मैं स काफी पसंदना है क्योंकि यह काफी महंगे जाते हैं मतलब यार पैंट की थोड़ी सी कमी है लेकिन कोई नी अब बारी है टीशिट हो गया पैंट हो गया अब बारी है सूस की तो सूस तो अल्रेडी काफी बढ़े रखें तो छोड़ो मैं बनाता हूँ अपनी फेवरेट बिख रहें तो कॉफी मग भी बनाने मुझे पर्फ्यूम के डब भी बना लेता हूँ तीन आइधिंग तीन आइधिंग काफी होंगे नहीं तीन से ज्यादा बनाने पड़ेंगे तो मुझे फिर से शुरू में जाना पड़ेगा और यह देख वाई कितने काम करने लग रह फेक्टरी री स्टॉपकर उनको उठा के इन पर रखेगा और भाई मैं इनको उठाके फर ऐसे रख दूँगा जिससे मेरा स्टॉर पर इंको यहां से उठाके इस टॉर के अंदर री स्टॉक कर देगा काफी जादा बढ़ी अगा मैं मुझे और बनाने क्योंकि पर्फूम is the salmon बनाके मैंने इन रेक्स पर जमा दिया है जैसे कि आप सकते हो और मुझे यह देखना रहा है। करा रहा है। एक सेगैं मैं बैस देख सकते हूं। हाँ इसने सामान जमाना शुरू कर दिया है। इसे कि आप बनाने पढ़ेंगे स्मार्ट वॉच नहीं रखी टोपी नहीं रखी टोपी का ना एक और नया रहा गया था ना एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको मुझे जाना है इंटीरियर के अंदर शॉपिंग इंटीरियर एक दो चीज बढ़ गई थी जैसे कि यह एक दो तीन चार यह सेखेंड में देख लेता हूं सामने जाली चार वाली है यह तो सेम टू सेम यह पहले जैसी यह बढ़ा था एक तो ओके इसके लाबब यह कैप रहा क्या यह यह आल्रेडी है कि मेरे पास दो पार्टिशन वाला नहीं यह और यह बढ़ा है यह तोड़ा बढ़ा बन गए काफी तो इनको ना भई मैं बिलकुल आजू-बाजू में रखने वाला हूँ और इसको भी थोड़ा सा ना भई उठाके दीवार के बाजू में लगाने वाला हूँ ऐसे और इसको थोड़ा सा मैं इधर खिसका देता हूँ जिससे थोड़ा सा स्पेस और हो जाएगा क्योंकि पर्फ्यूम बिक्रायार मेरे साबसे तो वांट टू डेड़ अजार का और कर्चा हो चुका है मेरे पास साड़े छे अजार डॉलर रहे गए बाई मैं अपने स्टोर को भी मैनेज नहीं कर पाऊंगा अगर मैंने जल्दी पैसा नहीं कमाया तो तो पहले वाले को या पास इतना तो यारी तो 2000 का है और स्मार्ट वॉच्वाला कितने का है स्मार्ट वॉच्वाच का रेक है तीन अजार का नहीं यार मैं अभी इसको नहीं कर पाऊंगा अफॉर्ड क्यूंकि मेरे पास इतना पैसा नहीं तो ठीक है अब ना भाई टाम आ चुका एक होल्सेल के एक उपाए है तो होल्सेल में चला जाता हूँ और आज का ओडर है अठाइस हजार का भाई यार मेरे को ना भाई 930 जीन्स भेजने 930 बनाने भाई बहुत जाता टाम लग जाएगा तो मैं नहीं ले रहा है इसको मैं अगले दिन कर लेता हूँ क्योंकि अगले दिन भाई म 50,000 डॉलर का और मुझे सिर्फ 420 यह वाले जूते बनाने तो ठीक भाई मैं इसी को लेने वाला हूँ डील और प्यूमा के ग्रीन स्नीकर्स बनाने मुझे ठीक है तो इनको बनाना तो बहुत जादा आसान है तो इनका प्रोडेक्शन भाई मैं शुरू कर देता हूँ फट सिटी है तो इसको तो मैंसा करता हूँ थोड़ा साला आगे घड़ा कर देता हूँ आई तिंग यहां पर और आज बार ही है वाई मेरे वैं की जो कि मुझे काफी जादा बढ़े लगती बाई बस यह ना कभी को बार फस जाती है दर उदर क्योंकि इसका साइस बहुत जाद की नवाई 55 की है और मुझे सर्फ 42 डब्बेस के अंदर रखने है तो यह तो भाई बहुत जोदा एजी हो जाएगा अपनी इस गाड़ी के अंदर इन डब्बों को ले जाना काफी जादा कपड़े भाई मैंने इसके अंदर भर दी हैं और आई हो भाई यह 42 बैट जाए 42 से तो भाई मिरको जादा ही लग रहे हैं लेकिर पता नहीं गम बैट गे तो फिर मिरको एक चपकर और लेकर आना पड़ेगा इस गाड़ी को तो ठीक है फटा पर से एर लाइ भी नहीं है थोड़ी बड़ी हो चुकी है यार इस गेट को तोड़ा और बड़ा बनाना चीए इसको कि कि हमारी गाड़ी का साइज देखो वह काफी जदा बड़ा है उसे साफ से थोड़ी से नवाई दिक्कत हो जाती है लेकिन कोई निवाई फाइनली हम आ चुके है अब बड़ी एक चीज़ नोटिस की है या फर नहीं की कि यह प्यूमा की जो सूसते ना भाई इसका मैंने लाइसेंस लिया था साड़े 6,000 डॉलर में और इसका मुझे होलसेल का ओडर मिला है 50,000 में अगर ऐसा ही बाई मैं और महेंगे लाइसेंस लोंगा ना इस गेम में जैसे कि मैं 25,000 वाली टी-शर्ट का या फिर शर्ट का भाई मैंने लाइसेंस ले लिया तो अब सोच के देखो भाई मुझे कितना ज्यादा फिर होलसेल का ओडर का प्रॉफिट होगा तो अब से लेने पर और ज्यान देने वाला हूं क्योंकि होलसेल के ओडर से वाई एक तरह से तो इसी के साथ भाई हम आतो चुके हैं अपने स्टोर पे और अपनी गाड़ी को तो चलो मैं ऐसी लगा देता हूं क्योंकि इसका शायद काम पड़ सकता है और होलसेल का ओडर ले सकता हूं अभी तो 57,000 है काफी जदा है और इसके अंदर एक सूस भी पढ़ा हुआ है इस की बोतल है मतलब मैंने ना मेरी गलती है मैंने कुछ चीजों को कम बनाया तो टीक है वह फैक्टरी में फिर से काम करता हूं और चीजों को और ज्यादा बनाने पड़ेंगे क्योंकि अगर सामान होगा नहीं तो रखेगा क्या अब ने स्पीड पकड़ लिए कि यह देखो कम होता जाएगा यह भड़ता जाएगा इधर और अब ना भाई मेरे को थोड़ी सी जगे और बनानी होगी अपने स्टोर में यहां पे तो ऐसे स्मार्ट वॉच का ठीक है स्मार्ट वॉच का एक सेकंड एक सेकंड भई मैंने इसको गलत रखा हुआ है मुझे आइसे रखन रखा हुआ है एक सेकंड मुझे इसको रखना चाहिए कुछ ऐसे अब यह ठीक है लेकिन अब ना मेरे को यह गड़ियां नहीं दिखरी सामने लेकिन इससे ना पता है क्या हुआ भई यहां पर खड़ा हो के बंदा गड़ी खरी सकता है एक साइड ना पहले इसकी दीवार क तो इसको और कर लेता हूं दस हजार डॉलर भाई दस हजार ओ यारी पहले से मेरे में एट्टू कार्ड थे भाई और मैंने इसको और खरी दिया यार मैंने गडबड कर दी पहुच जादा लेकिन ठीक है अब मेरे को ना या आदी किये मतब़ेशने पड़ेंगे फिर से और मेरा ना नुकसान हो चुका भाई लगबग 5,000 डॉलर का लेकिन कोई नहीं भाई 5,000 डॉलर से मेरे को याद आया मैं भूल चुका हूं शेयर मार्केट इसके अंदर भी तो हम पैसा कमा सकते हैं 28 डॉलर फिलाल चल रहा है शेयर का प्राइस एक सेकंड मैंना भाई कोई और कमपनी के भी खरी सकता हूं क्या एक सेकेट मिरे पटा ही नहीं था ok तो यहाँ पर बहुत जदा कमपनी तो मैं यहां से श्रूबात करता हूं 8 आट डॉलर जयाद हो मेरे को यह लेना चलीयाए ठीक है चलो मैं मैं इसके ना ऐसता वहु आँज़। इतो है सिर्फ मैं इसके 25 25 25 25 कितने के मैंने 1000 डॉलर के इसके ले लिए ठीक है और कुसके सस्ते चल रहे हैं मुझे उसके भी शेयर लेने चाहिए इसके नुइस बटन के भी ले लेता हूँ इसके भी भाई बहुत सस्ते चल रहे हैं लेकिन इसका ना भड़ी नहीं रग रहा लगातर कम हो रहा लेकिन 8 डॉलर से कम नहीं जाएगा यह बढ़ेगा तो इसके भी भाई मैं लगवाग 1000 डॉलर के ले लेता हूँ और यह गूची है भाई गूची नाम रिका हूँ है इसके भी आट डॉलर है तो 1,2,3,4 इसके भी मैंने 1000 डॉलर के ले लिया है और कुष 15 डॉलर वाले भी ले लेता हूँ 25 पचीस और ठीक है और मेरे पास अब भाई मेरे को पता भी नहीं है कौन सी कंपनी के कितने स्टॉक है मेरे पास और मुझे यह बेचने कैसे होंगे लेकिन मैंने खरी लिए अच्छे खासे और अब ना भाई में देख लेता हूँ कोई हो इदा नहीं होने वाला फिलाल मैं स्टोर को देख लेता हूँ इदर ना सब कुछ है बस ना दो रैक खाली है मेरे जीन्स के और इदर कॉफी मग परफ्यूम हैड़फोन ओभाई एड़फोन के थोड़े से खाली है बैक का भी एक खाली है इदर टीशर्ट वगरा का भी खा इदर एक खाली हेडफोन तो चलो मैं खुछ से लगा देता हूँ बिचारे को क्या क्य खर्वा हो और इसके डबबे को मैं दरी रख देता हूँ ठीक है इसके लावा चीन का मिरे पत्ट्ट पटा ऑख सापने पड़ा है जीन्स तो नहीं है जुए ठीक है नोट थीक merci बना तो लट गाइज काफी जदा मेनत लग चुकी वाई स्टोर में लेकिन स्टोर फाइनली हमारा फुल हो चुका है एक दो शाय टी-शट की जगे रहे गई है हां सिर्फ तीन स्टोर रहे जगे के लेकिन यह भी टी-शट लेके आ रहा है और इसकी स्पीड देखो जमाने की एक स भूल जाता हूं मैं ठीक है इन्वाइस बगरा के बिल देख लिए और दो मैंने काटून जादा मंगा ली थे ना समान के इनको भी मुझे बेचना होगा एक सेकंड एक सेकंड इसको पैक कैसे करूँ प्लेस करने के लिए ठीक है इसको बेचने के लिए टी दबाना मुझे और स्मार्ट वाच के रेक को भी मैं बेची देता हूं ठीक है यार फालत हूं मैंने यह खरी दे मेरा नुकसान हो गया होलसेल का ओडर भी देख लेता हूं 35,000 डॉलर में 1030 नहीं यार अच्छे ओडर नहीं आ रहे बाई यह देखो 930 में सिर्फ 20,000 अच्छे ओडर पता न कैलविन किलेन के सूस का है 55,000 टोनी हेल फिगर इसका है 42,000 बाई मेरे को ना 20,000 तक का कोई लैसेंस ची है तो यह वाले पैंट का लैसेंस 28,000 इसका है 25,000 ठीक है गूची के पैंट का 22,000 ठीक है मैं गूची का पैंट खरिदने वाला हूं 22,000 जिसका प्राइस है डील ओके इसको बनाने के लिए मेरे को क्याची होगा एक बार मैं देख लेता हूं मुझे जाना है इसमें पैंट शेक्षन में और सबसे नीचे गूची का वाइट जीन्स के लिए आयरन की बटन ओ भाई मेरे को लोही की बटन चाहिए इससे पहले हम प्लास्टिक की बटन का यूज ले रहे थे तो आयरन की बटन है मैटल बटन यही है कि इसके मैं ऐसा करता हूं पचास एक बार में खड़ी लेता हूं सासो डॉलर ठीक है और अब ना भाई गूची के पैंट का प्रडेक्शन भी हम शुरू कर देते हैं लेकिन इसको लगाने के लिए वाई हमारे पास एक प्राइस टेक में मेरे को इसका प्राइस भी फूल करना होगा और इसका एक पैंट भाई 25 डॉलर में बिखने वाला है मतलब मेरी तो लग चुकी आप लोट्री और जैसे कि मैं देख लेता हूं अभी तो नहीं आया तो कम से कम वो एक लाग से तो ऊपर का याने वाला है मत सब्सक्राइब करने वाला हूं क्योंकि अब से चोरी बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि मैंने पूरा का पूरा सामान इसके अंदर भर दिया है और साड़े तील लाग का हमारा टर्नोवर भी हो चुगा है जो कि काफी ज़्यादा बढ़िया है तो मुझे जाना इंप्लोई जो करने आए गा यह डंडा मानने वाली उसके सर पे तो ठीक है अब मुझे बस यह नजर रखनी है कि मेरा स्टोर कैसा चल रहा है और आज नहां में अपने स्टॉक का प्राइस चल क्या रहा है और यह भूल चुका हूं कि मैंने कौन से को श्टॉक खरीद रहे तो मैं भी नहीं हो रहा है इसमें मेरे को प्रोफिट और 997 डॉलर मतलब 1000 से थोड़ा सा कम लेकिन नहीं यार मैं देख लिए तो वही मैंने और कौन से स्टॉक खरी दे इसका तो भाई मेरा प्रोफिट गिर चुका है इसका बढ़ चुका है लेकिन मैंने स्टॉक ही नहीं घरी दे भाई लग भाई जैसा का तैसा ही चल रहा है तो कोई फायदा नहीं स्टॉक बगरा में तो मैंने फालतु में इतना ज्यादा इंवेस्टमेंट करके रखा हुआ है अब मैं अगर अपने स्टॉर को थोड़ा सा और बढ़ा करूंगा तो उसमें कितना पैसा लगने वाला है मुझे जाना है I think shopping और expand इसके अंदर मुझे जाना है store के अंदर ठीक है तो मैंने अपना store कहां तक है spend कर रहा है यहां तक कर रहा है ठीक है और अब मैं इसको थोड़ा सा और expand कर सकता हूँ 3000, 1000, 1000, 1000 और 1000 मैं भाई करता हूँ चलते store को expand कर लूगे भाई मैं 1, 2, 3, 4 ठीक है मैंने कर लिया है मेरा store चाल हूँ है और मैंने इसको और ज्यादा expand कर लिया है जैसे कि आप देख सकते हो तो ठीक है अब ना मेरी ओ इसमें एक और गेट बन चुका है तो भाई मुझे ना फिर से सारी चीजों को लगाना पड़ेगा तो ठीक है मैं लगाना शुरू कर देत हूँ जितने भी भीड़ है यह सामाल ले लेके चली जाएगी ना उसके बाद ही मेरे को शायद यहां पर काम करना चाहिए पता नहीं कितनी दिर में store खाली होगा और मुझे एक cashier और हायर करना पड़ेगा जो कि मेरे उस वाले gate पर लग जाएगा और अपने सूस के shelf को तो मेरे भाई ने लगा दिया यह और सूस के तो ठीक है यहां बढ़िया लग रहे हैं तो एक ना भाई मेरे को cash counter खरीदना पड़ेगा और कुछ light भी खरीदनी पड़ेंगी तो ठीक है मैं देख लेता हूँ पहले भाई मेरा store थोड़ा सा खाली हो जाएगा तो पहले भाई मे पहले चाही है तीन हजार डॉलर कर चलो टीक है इसको भी मैं खरीद लेता हूँ 6000 दोटल हो चुका है और मेरे पास सिर्फ भाई 2000 रहे तो भाई मुझे ना जितने भी मैंने शेर खरीदेते सारे के सारे बेचने पड़ेंगे वरना भाई मैं घाटे में चला जाओंगा और इसको थोड़ा सामें और आगे कर देता हूं पहले इतना ठीक है और एक इधर कस्टमर आया हुए तो पहले तो इसको फिरी कर देता हूं मुझे ना वह एक और कैशिर आयर करना पड़ेगा और इसने लिया है 94 इसको मुझे लोटाने 94 अब भाई तु पागल है इतना ज्य सामार ले रहा है और चेंज ले रहा है इतना है लेकिन मैं मैं तुम्हा अब मैं किसी में ऐसं कर दें two the combined और इसके अलाबा भाई मैंने किसमें स्टॉक पहले इन झाला में खरी टमद्य के और बह China मेरे बुरे वक्त पैंड six तोक में के मैं इंटिरियर में चला जाता हूँ पहले तो एक security gate मुझे और खरीदना होगा जो कि 500 डॉलर का है ठीक है इसके अलाबा भाई मुझे ना कुछ plant खरीदने थे decoration में जो कि यह वाले और एक मैं ऐसा करता हूँ यह भी खरीदे लेता हूँ ठीक है चलो तो मैं उनको खुद से ठीक करना पसंद करता हूँ तो इसलिए रिपेर में की जब जरूरत होगी तब मैं उसको हायर कर लूँगा फिलाल तो काम चल रहा है और यह वैलकम बोर्ड और सेल का बोर्ड बहुत ज़रूरी है तो इसको भाई मैं खरीद गया पर लगा देता हूँ ठीक है इसके अलावा तो भाई मैंने प्लांट वगरा खरीदे हैं जो कि मेरे ना इस कांच के आगे लग जाएंगे यहां पर कुछ ऐसे बहुत जादा मस लगते हैं यह प्लांट ऐसे अगर कांच के आगे लगे रहे तो दूसरा वाला प्लांट आ जाएगा मेरा इधर और और पैसा भी भी है मेरे पास 10,000 डॉलर तो ट्राइल रूम चलो 1200 डॉलर का आचुका है यह और इसको मैं लगा देता हूँ दोनों को आजू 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 लगा देता हूँ इसके साइड में यहां पर ठीक है यह ऐसे ठीक लग रहे हैं दो ट्राइल रूम है इसको इसके बाजू में कुछ ऐसे हाँ ठीक अब यह जाद अच्छे लग रहे हैं तो दो ट्राइल रूम और फोन केसे हैं यहां पर काफी स्पेस है तो मैं यहां पर और भी कुछ चीज़ा लगा सकता हूँ जैसे की बैग या फिर और भी कुछ लेकिन फिलाल तो ठीक है क्योंक मेरे को मस्त लग रहा है और कैशियर को भाई मैंने हैर तो कर लिया है लेकिन वह भी तक आया नहीं है और एक सेकंड भाई ऐसे में उज़े दो और खरीदने पढ़ेंगे साइन बोर्ड जो कि मैं जब भी सेल रखता हूँ वही तब काम आते हैं तो एट टू काट एट टू है होल सिल का ओडर लिया जिसके अंदर पचास जाड डॉलर थे कुछ ना इंप्लोईज हार किया जैसे कि री स्टॉकर है सेक्यूर्टी गार्ड है एक कैशियर और हार किया जो कि अभी तक आया नहीं लेकिन थोड़ी बहुत दिर में आ जाएगा अपने स्टोर को बढ़ाय फैक्टरी में इतना ज़्यादा काम किया कि तेल निकल गया दो नए ये शेल्फ खरीदे चुकि हमारे स्टोर के री स्टॉकर के काम आते हैं और इनके अंदर भी काफी ज़्यादा सामान मैंने रखा हुआ है जैसे सामान खतम होता जाएगा वो यहां से उठा के सामान रख